दोस्तों सॉफ्टवेयर बॉक्स का जो इंस्टॉलेशन था वो कंप्लीट हो चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे आइकन हमारे डेस्कटॉप पे आ चुका है। इस तरह से आप देख सकते हो D C T three, D C T B B five और A T Z, S R, S C मतलब Sony Ericsson, Samsung, R T P, L G और बहुत सारे आइकन है। आप इस तरह से देख सकते हो हमारे डेस्कटॉप पे आ चुका है। तो जो भी मोबाइल हमें फ्लैश करना है उसे रिलेटेड आइकन खोलना होगा। जैसे नोकिया के लिए डी सी टी यूज होता है और A C, A C box Sony Ericsson के लिए यूज हो जाएगा और ये सैमसंग के लिए यूज हो जाएगा और ये बहुत सारे और मोबाइल है जो उतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं है। तो हमें जो चाहिए वो आइकन है डी सी टी। तो हमें नोकिया मोबाइल को फ्लैश करना है, इसीलिए हमें इस आइकन को ओपन करके हम नोकिया मोबाइल को फ्लैश कर सकते हैं। लेकिन मोबाइल को फ्लैशिंग करने से पहले इसको सॉफ्टवेयर बॉक्स के साथ कनेक्शन करना ज़रूरी है। तो हम चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। मतलब ये जो मोबाइल है मेरे पास, जैसे ये मोबाइल आप देख रहे हैं, इस मोबाइल को फ्लैश करने के लिए कौन सा कौन सा इसमें एडॉप्टर लगाना ज़रूरी होगा। बहुत सारे एडॉप्टर, जैसे हमारे पास बहुत सारे एडॉप्टर है, आप देख सकते हो इस तरह से बहुत सारे एडॉप्टर है। तो कौन सा एडॉप्टर इसमें सूटेबल होगा, आप यहाँ पे देख सकते हो सभी एडॉप्टर्स पे कुछ न कुछ लिखा हुआ है। जैसे इस एडॉप्टर पे आप देख सकते देखोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है, इस तरह सैम लिखा हुआ है, एस ए एम। तो ये सैमसंग मोबाइल के लिए यूज होने वाले एडॉप्टर हो गए। इस तरह से बहुत सारे एडॉप्टर्स है यहाँ पे, B B five, B B five five और B B three, B B nine, बहुत सारे मोबाइल्स के सैमसंग, सैमसंग वन, सैमसंग टू, इस तरह से बहुत सारे एडाप्टर यहाँ पे दिया हुआ है। तो कौन सा एडाप्टर हमारे मोबाइल में सूट होगा, तो इसके लिए क्या करना है, ये मोबाइल का मोबाइल कौन सी कैटेगरी में पड़ती है वो हमें चेक करना जरूरी होता है। तो इसके लिए हम इसको ओपन करके देखते हैं। जो हमारे नोकिया मोबाइल के लिए जो हम फ्लैशिंग करेंगे वो, वो जो आइकन है ये डी बी बी फाइव या D C T B B five ये लिखा हुआ आइकन, इसको हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद ओपन करने के बाद इस तरह से यस नो कंफर्मेशन है तो इसमें क्लिक कर देना है। इसमें क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है यहाँ पे। तो क्या करना है हमें, पहले इसका कैटेगरी चेक करना है हमें। तो कैटेगरी इस तरह से आप D C T three category, D C T L category, D C T four, W D, B B five, इस तरह से आप कैटेगरी यहाँ बहुत सारे ग्रुप दिया हुआ है, तो इसमें क्लिक करके आप चेक कर सकते हो। जैसे इसमें कौन से हमारे जो मॉडल है वो इसमें है कि नहीं। तो पहले मैं इसका मॉडल देख लेता हूँ। इसका मॉडल है, आप यहाँ पे देख सकते हो, इसका मॉडल है Nokia double six one zero I. चलिए मैं आपको एक बार अच्छा से दिखा दूँ। जैसे यहाँ पे देख सकते हो Nokia double six one zero I और नीचे लिखा हुआ है आर एम थर्टी सेवन। तो आपको जो टाइप में आर एम थर्टी सेवन लिखा है उससे आपको खोजने में आसानी होगी। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ आर एम थर्टी सेवन कहाँ पे है। तो आर एम थर्टी सेवन देखने के लिए जैसे इसमें सभी एन, एन से शुरू हुआ है, ये जितना भी नाम है सभी एन से शुरू हुआ नाम है। तो इसमें तो इस कैटेगरी में तो आर एम थर्टी सेवन नहीं मिल रहा है। तो हम फिर डी सी टी एल में चलते हैं। यहाँ पे भी बहुत सभी एन, एन से शुरू हुआ नाम ही है, तो इसमें भी नहीं है। तो हम फिर डी सी टी फोर में चलते हैं। डी सी फोर में यहाँ पे नीचे देखते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आर एच, हमें चाहिए आर एम।
तो यह देख सकते हो दोस्तों R M seventeen eighteen nineteen R M thirty seven यहाँ पे मैं हमारा जो मोबाइल का कैटेगरी है वो मैच हो चुका है, तो हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। तो इसका मतलब जो हमारा मोबाइल है वो D C T four category में पड़ता है। तो हमें जो एडाप्टर यूज़ करना होगा यहाँ पे वो डी सी टी फोर लिखा हुआ कोई एडाप्टर हमें यूज़ करना होगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे डी सी टी फोर लिखा हुआ है, D C T four two और D C T four four number. तो दोस्तों जो भी एडाप्टर, जैसे इसका जो मोबाइल का जो एडाप्टर है इसमें चार एडाप्टर डी सी टी कैटेगरी के चार एडाप्टर इसमें दिया गया है। तो इस चारों एडाप्टर में से कौन सा एडाप्टर इस मोबाइल में लगेगा वो पहले हम देख लेते हैं। तो इसको ये चारों एडाप्टर में से जो इसमें लगने वाला एडाप्टर है, जैसे आप देख सकते हो D C T D C के डी सी टी कैटेगरी का ये नंबर वन एडाप्टर हो गया, D C T four number one यहाँ पे लिखा हुआ है। और इसका पिन कुछ इस तरह से है, जैसे आप देख सकते हो इसका दो रो है, एक, एक साइड में तीन पिन दिया हुआ है और एक साइड में दो पिन दिया हुआ है। उसके बाद D C T category D C T का दूसरा है सेकेंड, ये भी दो है, जैसे वन टू दो लाइन में है, तो इसका इसमें भी तीन और दो, लेकिन इसमें भी थ्री और टू पिन इस तरह से तीन और दो पिन दिया गया है। और उसके बाद डी सी टी थ्री कैटेगरी एक ही, एक ही रो है और इसमें पाँच पिन दिया गया है। और जो डी सी टी फोर मतलब फोर्थ डी सी कैटेगरी का जो फोर्थ एडाप्टर है उसमें भी पाँच पिन दिया गया है, लेकिन कुछ इस तरह से। तो दोस्तों किसी भी एडाप्टर को रीड करने के लिए मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है दोस्तों, इसको ध्यान से देखिएगा। अगर आप इस तरह के एडाप्टर यूज़ करना चाहते हो तो आपको इस तरह का वीडियो कहीं पे भी नहीं मिलेगा। ये बहुत ही यूजफुल वीडियो है। अगर आप सॉफ्टवेयर बॉक्स यूज़ करना चाहते हो तो इस वीडियो को बहुत अच्छी तरह से देखिए। अगर सॉफ्टवेयर बॉक्स यूज़ करके आप मोबाइल फ्लैशिंग करना चाहते हो तो इस तरह का एडाप्टर के बारे में टोटल नॉलेज होना आपको बहुत ही ज़रूरी है। तो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। जैसे इसमें आप देख सकते हो यहाँ पे पाँच पिनें लगी हुई है, फाइव पिन्स है। तो फाइव पिन्स का फंक्शन क्या है, तो ये ऊपर में लिखा हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हो इसका बॉडी में लिखा हुआ है। जैसे बी एस आई पिन है, उसके बाद ग्राउंड, ग्राउंड पिन है, उसके बाद आर एक्स, उसके बाद एम बस, उसके बाद टी एक्स, उसके बाद आर एक्स टू। तो इस तरह से इस सभी पिन का नाम यहाँ पे दिया गया है। आप देख सकते हो इस तरह से सभी पिन का नाम यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये पिन का नाम पता करने के बाद अब हमें क्या पता करना है, इसका जो मोबाइल में जो पिन यहाँ पे दिया हुआ है तो वो सभी पिन का नाम बारह पिनें यहाँ पे दी हुई है, लेकिन ये बारह के बारह यूज नहीं होती है। आप देख, देख सकते हो इसमें। तो इसमें यूज होने वाले सिर्फ पिन मतलब इतना सा पिन यूज होता है, जैसे ये जो R X T X M bus और जो ग्राउंड, इस तरह का मतलब पांच पिने ऑलमोस्ट पांच पिने जो होती है वो यूज होती है, बाकी पिने एक्स्ट्रा होती है। तो हमें ये पांच वाले पांच पिन वाले कोई एडाप्टर इसमें सूटेबल होगा। लेकिन दोस्तों हमें ये मालूम नहीं है कि कौन सा पांच पिन में हमें कनेक्ट करना है, तो वो पता करने के लिए इसका जो पिन आउट डिटेल बोला जाता है, तो उसके लिए गूगल में आपको सर्च करना होगा और सर्च करने के बाद आप इसका पिन आउट डिटेल आपको मालूम हो जाएगा। जैसे इसका मॉडल नंबर डाल के, जैसे नोकिया सिक्स सिक्स वन जीरो, आई पिन आउट डिटेल लिखकर अगर आप टाइप करेंगे तो आपको इस तरह इसका जो पिन है वो पता चल जाएगा। तो पिन पता चलने के बाद ये चारों एडाप्टर में से कौन सा एडाप्टर इसमें सूटेबल होगा वो आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो सभी में जो नाम है वो एक ही नाम है, लेकिन जो पिन का पोजीशन है वो डिफरेंट है। तो हमें पता करना है कि इस मोबाइल में कौन सा एडाप्टर सूटेबल होने वाला है। तो इसके लिए हमें इसका पिन आउट डिटेल डाउनलोड करना होगा। तो मैं पिन आउट डिटेल डाउनलोड करके रखा हुआ हूँ, तो मैं आपको दिखा देता हूँ डायरेक्टली। आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हो इसको। तो इसमें आप देख सकते हो पिन आउट डिटेल मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो इसमें लिखा हुआ है इस तरह से कुछ कॉन्फ़िगरेशन है। एम बस वी पी पी का मतलब हो जाता है आर एक्स टू भी, इसे आर एक्स टू भी बोला जाता है या वी पी पी बोला, बोला जाता है, मतलब ये वोल्टेज पिन है और ये प्लस वोल्ट है, माइनस वोल्ट, और बाकी ये आर एक्स और टी एक्स एक डाटा सेंड करने के लिए, डाटा रिसीव करने के लिए, और ये एम बस मतलब ये एड्रेस पिन हो गया, मतलब ये बूट पिन बोला जाता है इसको। तो इस तरह से जो मोबाइल की पिन है वो इस तरह से है। तो हमें क्या पता चल गया इसको देखने के बाद, जैसे एक दो तीन ऊपर के जो टोटल पांच पिन है उसमें से जो बीच के तीन पिन और उसके नीचे वाले जो दो पिन है वही बस हमें यूज करना है। अब इसको किस पोजीशन में जोड़ना है तो उसको दोस्तों आप देख सकते हो इस तरह का एक एडाप्टर है। तो इसका जो ग्राउंड पिन है जिसमें एक ब्लैक स्ट्रिप या ब्लैक रिबन इसमें लगा है, देख सकते हैं आप। तो इसको क्या करना है, जो ग्राउंड पिन है इस तरह से ब्लैक को ग्राउंड में रख देना है और बाकी जो दो पिन है आप यहाँ पे देख भी सकते हो, यहाँ पे लिखा है ग्राउंड, ब्लैक ग्राउंड, और उसके बाद लिखा है एम बस, उसके बाद लिखा है आर एक्स टू। तो आर एक्स टू या वी पी पी सेम होता है। उसके बाद आर एक्स और टी एक्स इस तरह से लिखा हुआ है। तो हमें क्या करना है, इस, इस मोबाइल की जो आप देख रहे हो पिन आर एक्स टी एक्स, तो इसमें भी आर एक्स टी एक्स इस तरह से है। उसके बाद ग्राउंड एम बस और आर एक्स टू लिखा हुआ है। तो ये हमें same to same almost match हो रहा है, तो हम इस एडाप्टर को इस, इसके लिए यूज कर सकते हैं। तो इस एडाप्टर को हम इसके लिए यूज कर सकते हैं। तो चलिए अब इसको हम कैसे कनेक्ट करते हैं। जैसे एक क्लैंप है तो क्लैंप के अंदर हमें क्या करना है, इस एडाप्टर को इस तरह से जोड़ना है। इस तरह से जोड़ने के लिए इस तरह से इसको हम इसके अंदर डाल देना है और फिर जो मोबाइल है हमारे मोबाइल को हम इस तरह से इस तरह से <clears throat> जो एडाप्टर का पिन है वो मोबाइल की पिन से मिला के इस तरह से रख देना है। और एक कनेक्शन हो जाने के बाद ये जो क्लैंप है उससे इस तरह का पावर देने के लिए वायर भी निकला है। तो इसको हमें जो बैटरी कनेक्टर है इसका उसके साथ कनेक्ट कर देना है। जैसे आप देख सकते हैं मोबाइल का जो बैटरी कनेक्टर है इसके साथ हमें इसे जोड़ना है। तो इसका जो प्लस रेड को बैटरी की प्लस में जोड़ देना है और मैं उसके लिए मैं देख लेता हूँ एक बार बैटरी में अब मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे बैटरी का पोजीशन कुछ इस तरह से इसमें रहेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे प्लस है और इस साइड में माइनस है। तो जो रेड है उसको हमें यहाँ प्लस में जोड़ देना है, रेड को हमें इस प्लस से जोड़ देना है और जो ब्लैक है उसे माइनस से जोड़ना है और जो ये बीच का पिन है वो जोड़ने से भी होगा, नहीं जोड़ने से भी काम चल सकता है। तो इसको मैं बीच में जोड़ देता हूँ और ये जो ब्लैक वायर है उसको हमें माइनस से जोड़ना होगा। तो इस ब्लैक वायर को मैं इस तरह से इसमें क्लैंप कर देता हूँ। चलिए, तो दोस्तों मैंने इसका कनेक्शन इस तरह से कर लिया है, आप देख सकते हो। सॉफ्टवेयर बॉक्स का कनेक्शन कुछ इस तरह से करना ज़रूरी है। तो अब हमें क्या करना है, इस सॉफ्टवेयर बॉक्स को जो क्लैंप है इसका जो वायर है हमें सॉफ्टवेयर बॉक्स के साथ कनेक्ट कर देना है। जैसे आप देख सकते हो आर जे फोर्टी फाइव इसमें एक पोर्ट है दिया गया, तो इसको हमें इस तरह से जोड़ देना है। जोड़ने के बाद अब इस सॉफ्टवेयर बॉक्स की कनेक्शन हमें कंप्यूटर के साथ करना है। जैसे इसी सॉफ्टवेयर बॉक्स को हमें कंप्यूटर के यूएसबी पोर्ट में जोड़ देना है। देख सकते हो इसका जो ये वायर है इसको मैं कंप्यूटर के साथ अब कनेक्ट कर देता हूँ। तो देख सकते हो दोस्तों आप यहाँ पे कंप्यूटर में कनेक्ट करने के बाद इस इसमें लाइट आ चुका है, ग्लो हो रहा है इस तरह से देख सकते हो। इसको इस तरह से जोड़ने के बाद अब कंप्यूटर में चलते हैं।